हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल कैसे हैं आप आई हो पच्छे ही होंगे यह देखिए एक न्यू पैटरन लेकर आई हूं स्वेटर डिजाइन बहुत ही संदर और बहुत ही आसान तरीके से बन जाने वाला डिजाइन है यह देखो बबल स्टाइब कर डिजाइन है बह इसके लिया आज में इसको बनाना सिखाते हूं देखे इसमें मैंने फोर के मल्टिकल के हिसाप से पंदे लिये जाते हैं इस डिजाइन है फोर प्लस फोर प्लस थ्री पंदे जैसे वन टू थ्री फोर वन टू थ्री फोर इस तरह से फोर फोर प्लस करके और लास्ट में थ् पंदे तो मैंने 16 प्लस 3 19 पंदे इसमें ले लिये हैं तो देखें फिर्स्ट स्लाई हम बनाएंगे फिर्स्ट रो इस तरह से सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट करेंगे फिर्स्ट रो हमें इसी तरह सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट करेंगे इस तरह फिर्स्ट रो हमें सीधा बुनकर कंप्लीट करेंगे आप सेकेंड रो तलाफंदा स्लिप करेंगे बैक साइड में उल्टा उल्टा बुनेंगे इस तरह से उल्टा उल्टा परलवाइस उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे हम इस तरह सोगरण स도 काई बुनकर का सेकेंगे गिर्स एपय़ में पल्टा उल्टा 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 यह सेकेंड रो हमारे उल्टा बुनके कम्प्लेट हो गई अब थाड़ रो थाड़ रो देखे पहला फंदा स्लिप करेंगे और इसी तरह सिधा सिधा बुनकर इसको भी बेश की सलाइय हैं दो तीन सलाइय इस तरह ही निकालनी है हमको सिधा सिधा बुनके इसको भी हम कम्प्लेट करेंगे चार सलाइयो में ही फ्रैंड सी ये डिजाइन कम्प्लेट हो जाता है इस तरह से हमारी ये तीसरी सलाइय थर्ड रो कम्प्लेट हुई फोर्थ रो देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे दो फंदे हम इस तरह उल्टा बुनेंगे फ्रैंड्स ध्यान से देखना अब धागा पीछे ले जाएंगे धागा पीछे ले जाने के बाद अब ये देखिए नेक्स्ट फंदेगो हम इस तरह से सीधा जbab बुनते हैं वैसे स्लाइय डालेंगे दोनों स्लाईपर हम इस तरह धागा रोपेटेंगे एक दू टीन चार पाझ छे ताट आट, नौ दस दस वारत धागला पेट के फिर लास्ट में इस वाली स्लाइपे धागला पेट के इसको हम नीचे से निकालेंगे जैसे बुंते हैं सीधा बुंते हैं उसी तरह हम यह देखे, निकलानी थोड़ा सा करलिवार में थोड़ा टाइट हो जाता है, इस तरह से यह देखिए, इस तरह हमारा यह निकल गया, इसको हम छोड़ देंगे, इन सारे फंदों को और इन फंदों को हम खोल देंगे, इस तरह से हमने सारे फंदों को इस पे गुलन पे खोल दिया है, अब हम यह वाला खीचेंगे, इस तरह से धागा खीचेंगे, तो यह स्प्रिंग सा हमारा बनके आ जाएगा, और नेक्स्ट फंदा भी हम सीधा बुनेंगे, इस तरह से सीधा बुनके, फिर धागा आगे उल्टे बनाएंगे, फिर धागा पीछे ले जाएंगे, फिर यह देखिए, फिर उसी तरह हम धागला पेटेंगे दोनों स्लाईयों पर, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आर, नो, दस, तस बार धागला पेटके, इस वाली स्लाई में दुबारा से एक बार धागला लपेटेंगे और इस तरह इसको निकालेंगे, इस तरह निकाला, अब इसको छोड़ देंगे, अब इन फंदों को हम खोल देंगे, लपेटे हुए फंदों को इस तरह खोल देना है, अब एक यह वाला धागा है, जो यह वाला धागा, इसको हम खीचेंगे, इस तरह से खी माण पिछेंगे तो हमारे ये स्प्रिंग बन जायंगे स्प्रिंग बन गया अब फिर नेक्स्ट पंदा हम सीधाव वूनेंगे जासे फीर धागा आके लाएंगे फिर दो फंदे वूल्टे बनाएंगे फिर धागा पीछे ले जाएंगे अब देखिए सीधा जैसे बुलते हैं ऐसे फिलाई डालेंगे और धागा लपेटेंगे एक तो तीन चार पांच छे साथ आथ नौ दस दस बार लपेट के इसमें लाश्ट में इसको इस तरह बनाएंगे देखिए मेरा यह नहीं आया अपके बाद फिर से बनाएंगे हम यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आथ नौ दस इसको थोड़ा टाइप कीच के तब निकालना होता है तो निकल जाएगा देखिए इस तरह से यह निकालेंगे और इसको छोड़ देंगे फिर्ल को खोल देंगे इस तरह पूरे फंदे को हम खोलेंगे और इस तरह से एक धागे को कीचेंगे तो यह हमारी स्प्रिंग बन जाएंगे यह देखो स्प्रिंग बन गए अब नेक्स्ट फंदे को हम सीधा बन लेंगे धागा आगे लाएंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे फिर धागा पीछे ले जाएंगे फिर उसी तरह एक दो तीन चार पांट छे साथ आप नो दस दस बार लपेटके करते इतना इसमें एक बार ऐसे लपेटेंगे और इस तरह निकाल लेंगे इस तरह निकालके फिर देखो इस फंदे को इन फंदो को हम खोल देंगे इस तरह खोल दिया अब इस फंदे को हम कीचेंगे तो ऐसे स्प्रिंग हमारे बन जाएंगे ऐसे बनके नेक्स्ट फंदा भी सीधा बने आए और लास्ट के फंदे हम यह दो उल्टे बनाएंगे इस तरह से हमारा यह देखिए इस तरह से हमारे डिजाइन देखो किता सुंदर बनकर आता है ऐसे डिजाइन बन जाएगा अब देखिए अब फिर से जैसे फर्स लाई बनी थी हमने सीधा सीधा बनाएंगे इसको ऐसे सीधा सीधा बुनके कंप्लीट करेंगे सीधा बनाएंगे इस तरह हमने बनाया अब देखिए फिर से हम डिजाइन बनाएंगे जैसे हमने पहले इन दो फंदों में डिजाइन बनाएंगे अब इनके बीच में हम यहाँ पर यह देखें पहले हमने इन दो फंदों में डिजाइन बनाया था अब इन दोनों के यहाँ पर और यहाँ पर डिजाइन बनाएंगे तो पहला फंदा स्लिप करेंगे एक, दो, तीन, चार पंदे हम उल्टे बनाएंगे अब इन पंदों में डिजाइन बनाएंगे धागा पीछे ले जाएंगे इस तरह से फिर राउंड राउंड रुपेटेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, दस हाल लपेट के इस तरह से इसको खोलेंगे जैसे पहले मैंने बताया है वैसे ही, इसको खोलके फिर एक धागा कीचेंगे तो यह हमारे स्प्रिंग बन जाएगा और फिर नेक्स्ट फंदा भी सीधा बनेगे फिर धागा आगे लाएंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे कि धागा पीछे ले जाएंगे फिर से हम एक तो तीन चार पांचे साथ आप नो दस दस वार लपेट के कि अस्टर से विसे इस को को देंगे हम और ऐसे दागा कीच देंगे तो देखो यह हमारे स्प्रिंग बन गए और नेक्स्ट वाला सीधा बनाएंगे फिर दो फंदे उल्टे बनाएंगे फिर से हम इन दो फंदों में तो यह देखो हमारे यह बीच बीच में यह बन रहे हैं इस तरह से बार बार रिपीट करेंगे पैटन को तें, चार, पान, छे, साथ, आत, नौ, दस इस तरह से बन गए फिर दो फंदे हम लिए इस तरह से बीच बीच में हमको यह पैटन बनाना है यह देखें कितना सुन्दर पैटन बन कर आता है फ्रेंट्स इसको बार बार रिपीट करेंगे तो हमारा पैटन इस तरह से बन कर आएगा फ्रेंट्स मेरा पैटन अच्छा लगा हो मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जाज जादा शेयर करें बेल आइकन जरूर प्रेस करें थेंक यू बाई बाई